Yeah, so hello everyone, Hitesh here. Today we're gonna talk about the movie Star Wars Chapter 1 The Phantom Menace. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मेरा काम है कंप्लीट मूवी की फ्रेंचाइजी को आपके सामने काफ़ी अच्छे शब्दों के साथ में इजीली एक्सप्लेन कर कर दिखाना। तो इसी के लिए आज मैं आपके लिए आपकी मोस्ट अवेटेड फ्रेंचाइजी को लेकर आया हूं जिसका नाम है Star Wars. इस पूरी फ्रेंचाइजी को तीन अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। इसकी फर्स्ट फ्रेंचाइजी को अगर देखा जाए तो उसके अंदर निकले थे चैप्टर फोर, फाइव और सिक्स। इसके बाद में इसके प्रीक्वल्स निकले थे जिनमें थे चैप्टर वन, टू एंड थ्री और उसके बाद में करंट टाइम के अंदर चैप्टर सिक्स, सेवन और एट को रिलीज़ किया गया। बट इन सभी को मैं एकदम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आप सभी के सामने पेश करने की कोशिश करूंगा और साथ ही ये ट्राई करूंगा कि इसमें ईजी से ईजी वर्ड्स को लेकर आऊं ताकि हर चीज़ आपको काफ़ी अच्छे तरीके से आसानी से समझ में आ जाए। हालांकि ये सीरीज़ स्पेस से जुड़ी हुई है, इसलिए इसके अंदर ऐसे कई सारे नाम हैं जो आप फर्स्ट टाइम सुनेंगे तो आपको उन्हें समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम तो ज़रूर होगी, क्योंकि जब मैंने भी इसे देखा था तो इन नामों में कई बार कंफ्यूजन मुझे भी हुआ था, लेकिन जब दो तीन बार आप उन नामों को सुनेंगे तो आप उनसे हैबिचुअल हो जाएंगे। और साथ ही मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि इन तीनों पार्ट्स में जो मूवी की फ्रेंचाइजी को अलग अलग डिवीजन वाइज बांटा गया है, इसके अंदर दो अलग पार्ट्स और हैं जिनके अंदर आते हैं हान सोलो का सोलो पार्ट और साथ ही रॉग वन का एक इंडिविजुअल पार्ट। लेकिन वो दोनों पार्ट्स भी इस पूरी फ्रेंचाइजी को कनेक्ट करते हैं कहीं ना कहीं, इसलिए उन दोनों को भी मैं इस पूरी फ्रेंचाइजी में ही इंक्लूड करके ईच एंड एवरी पार्ट को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको समझाने की कोशिश करूंगा। Star Wars की पॉपुलैरिटी को देखते हुए इसके कई सारी Web Series और कार्टून Animated मूवीज भी रिलीज हुई, लेकिन मैं उन सभी को इस फ्रेंचाइजी में एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूं। मैं सिर्फ और सिर्फ लाइव एक्शन मूवीज को ही इन सभी के पार्टीशन में रखूंगा। एंड आई होप कि आपको ये पूरी फ्रेंचाइजी काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, लेकिन उससे पहले इस पूरी फ्रेंचाइजी का एक छोटा मोटा बेस समझ लेते हैं, क्योंकि ये छोटी सी बेसिक बातें इन पूरी की पूरी फ्रेंचाइजी की हर मूवी के अंदर कहीं ना कहीं काम में तो आने ही वाली है। ये कहानी धरती पर नहीं बल्कि धरती से कोसों दूर अंतरिक्ष की है और इसी तरीके से हमें पता चलता है कि अंतरिक्ष में एक दिव्य शक्ति, एक फोर्स फील्ड काम करती है और वहीं इस शक्ति के भी दो रूप होते हैं, एक होता है light side of the force और एक होता है dark side of the force. अब light side of the force की तरफ जो भी लोग हैं उन्हें जेडाइज कहा जाता है, वहीं dark side of the force की तरफ जो भी लोग हैं जिन्हें कहा जाता है सिथ लॉर्ड्स। यहाँ पर जेडाइज का काम होता है कि पूरे अंतरिक्ष के अंदर सभी ग्रहों में संतुलन बनाए रखें और वहीं पर इन सिथ लॉर्ड्स का काम होता है कि जेडाइयों के काम में हमेशा टांग अड़ाए और वहीं पर इस पूरे अंतरिक्ष के हर ग्रह को हथियाने की कोशिश करें। इस पूरी फ्रेंचाइजी के अंदर आपको जेडाइज और साथ ही सिथ लॉर्ड्स के बीच में होने वाली फाइट्स कई बार दिखाई जाएगी और साथ ही हमें यहाँ पर इनका मेन वेपन भी देखने को मिलेगा जो कि एक प्लाज्मा से बनी तलवार होती है जिसे कहा जाता है लाइट सेबर।
मोस्ट प्रोबेबली जेडाइज के पास में जो लाइट सेबर होते हैं, उनके कलर ग्रीन, ब्लू, येलो और वाइट कई सारे रंगों में होते हैं। वहीं दूसरी ओर जो सिथ लॉर्ड्स होते हैं, उनके पास में ऑलवेज रेड कलर की लाइट सेबर पाई जाती है। और इसी के साथ ये बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर खत्म होती है और यहीं से इसकी पहली कहानी की शुरुआत होती है, जो कि है Star Wars episode one the Phantom Menace. इसकी शुरुआत में हमें दिखाए जाते हैं दो जेडाइज, जिनका नाम होता है क्वाइगॉन जिन और साथ ही उनका शिष्य ओबी वैन केनोबी। ये दोनों ही योद्धा अंतरिक्ष के ट्रेड फेडरेशन के लीडर वाइसरॉय से मिलने के लिए उनकी शिप पर पहुंचते हैं। लेकिन वहीं वाइसरॉय को जो सेक्रेटरी होता है वो उससे कहता है कि आपको इन जडाइयों पर भरोसा नहीं करना चाहिए, आपको मेरे साथ मिलकर मेरे महान योद्धा जिनका नाम है डार्थ सीडियस उन पर भरोसा करना चाहिए, क्योंकि इस पूरे संगठन में, इस पूरी की पूरी दलाली के अंदर वही हमारा साथ निभाएंगे। और इसके चलते अब वो अच्छाई की जगह बुराई का साथ देने के लिए तैयार हो जाते हैं और साथ ही डार्थ सीडियस जो कि इस कहानी का मेन विलन है उसके साथ हाथ मिला लेते हैं। तो वहां पर डार्थ सीडियस उन दोनों को कहता है कि आप दोनों अपनी ड्रॉइड आर्मी के साथ में इन दोनों जेडाइज का सफाया कर दीजिए और साथ ही साथ इनके करीबी ग्रह नबू को भी डिस्ट्रॉय कर देने के आदेश दे देता है। और देखते ही देखते पूरी ड्रॉइड आर्मी अब इन दोनों जेडाइज को मारने के लिए पहुंच जाती है। लेकिन जेडाइज के पास में उनकी खुद की एक दिव्य शक्ति और साथ ही लाइट सेबर होती है, उसकी मदद से ये दोनों ही मिलकर उन सभी ड्रॉइड्स का जमकर सामना करने लगते हैं। लेकिन अब क्योंकि ड्रॉइड्स की आर्मी काफ़ी ज़्यादा होती है, वो तादाद में बहुत ही ज़्यादा होते हैं, इस वजह से वो दोनों बचकर वहां से भागते हैं और सीधा नबू प्लेनेट यानी कि नबू ग्रह पर पहुंचते हैं। वहां पहुंचने पर उनके पीछे पीछे ड्रॉइड्स की पूरी आर्मी आ जाती है और वहीं पर इन्हें इस कहानी का एक और कैरेक्टर मिलता है जिसका नाम होता है जार जार बिंक्स। जिस तरीके से मेरा नाम हितेश है और मैं इंसान हूं और रहता धरती पर हूं, उसी तरीके से इस कैरेक्टर का नाम जार जार बिंक्स है। इसकी जाति का नाम है गनगन और ये नबू प्लेनेट पर पहुंचा है। ये वहां पर रहता नहीं है, ये रहता गंगा राज्य में है, मगर अभी उसे वहां से बाहर निकाल दिया गया है। ये कैरेक्टर इस मूवी का काफ़ी फनी कैरेक्टर है जो कि तोतला बोलता है और खास करके बच्चों को ये कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। वहीं पर अब क्योंकि क्वाइगॉन जिन ने जार जार बिंक्स की जान उन ड्रॉइड से बचाई थी, तो वहां पर वो कहता है कि अब मेरी जान आपके हवाले है, अब आप जो भी कहेंगे मैं वही करूंगा और जहां भी आप जाएंगे मैं आपके साथ चलूंगा, आपने मुझे जीत लिया है और अब मेरी ज़िंदगी आपके सुपुर्द है। और वहां से वो तीनों निकलकर अब उस नबू ग्रह की रानी यानी कि रानी एमिडेला के पास में पहुंचते हैं। मगर तब उन्हें पता चलता है कि नबू ग्रह पर ऑलरेडी ड्रॉइड्स आर्मी पहुंच चुकी है और वाइसरॉय के सैनिकों ने रानी एमिडाला और साथ ही उनके सेक्रेटरी को भी पकड़ लिया है। लेकिन अब वो दोनों तो खुद ही एक योद्धा थे, इसलिए वो अपनी लाइट सेबर तलवार की मदद से उन सभी ड्रॉइड्स और उनके सैनिकों को हराते हुए रानी एमिडाला को बचाकर वहां से निकालकर उस ग्रह से निकलने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो ये बात जानते थे कि इस ग्रह पर अगर वो ज़्यादा देर रुके तो कई सारी ड्रॉइड आर्मी आकर उन्हें जान से खत्म कर देगी। और इसी के साथ एक स्पेसशिप के अंदर ये सभी बैठकर वहां से निकल जाते हैं, लेकिन फुल स्पीड में वहां से निकलने की वजह से उनके स्पेसशिप की हाइपर ड्राइव खराब हो जाती है, इसलिए वो सभी डिसाइड करते हैं कि उन्हें पास ही के किसी ग्रह पर रुककर इस स्पेसशिप को वापस से रिपेयर करना पड़ेगा और इवेंचुअली वो लोग टैटूइन नाम के एक ग्रह पर पहुंचते हैं। अब क्योंकि उनके शिप की हाइपर ड्राइव खराब हो चुकी थी तो क्वाइगोन जिन कहता है कि तुम यहीं पर रुको, मैं इस ग्रह के आंतरिक क्षेत्र में जाकर चेक करता हूं कि क्या मुझे यहाँ पर कोई जरूरी सामान या फिर रिपेयरेबल थिंग्स मिल सकती हैं इस स्पेसशिप को रिपेयर करने के लिए। लेकिन अब उसका साथ देने के लिए उस जहाज में मौजूद एक रोबोट जिसका नाम होता है आर टू डी टू, वो भी पहुंच जाता है। वहीं पर जार जार बिंक्स और साथ ही रानी की एक सेक्रेटरी जिसका नाम होता है पैडमे, ये तीनों भी अब उसके साथ जाने के लिए तैयार हो जाते हैं और अभी चारों मिलकर उस ग्रह के अंदर पहुंचते हैं जहां पर उन्हें पता पड़ता है कि टैटूइन ग्रह तो एक तरीके से अंतरिक्ष के सभी जाति प्रजातियों की छुपने की खास जगह है। इस टैटूइन ग्रह का नाम सुनकर मुझे Pirates of the Caribbean movie के टोटुगा टापू की याद आ गई, क्योंकि जिस तरीके से जैक स्पैरो अपने आप की जान बचाने के लिए टोटुगा टापू पर पहुंचा था, उसी तरीके से यहाँ पर क्वाइगोन जिन भी अपनी जान बचाने के लिए टैटूइन ग्रह पर पहुंचे थे। यहाँ पर पहुंचने के बाद में उनकी मुलाकात वेटो नाम के एक दलाल से होती है। तो क्वाइगोन उससे पूछता है कि क्या आपके पास में हमारे शिप की हाइपर ड्राइव मिलेगी, इसका नाम है पी थ्री ओ टू वन। तो वो उससे कहता है कि मिल तो जाएगी मगर उसके लिए तुम्हें भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। क्वाइगोन के पास में गणतंत्र मुद्रा होती है, तो जब वो उसे देता है तो वहां पर वेटो से मना कर देता है और कहता है कि इस ग्रह की मुद्रा ये नहीं है, इसके लिए तुम्हें कोई दूसरी मुद्रा या फिर कैश या फिर सोना चुकाना पड़ेगा, तभी मैं तुम्हें वो हाइपर ड्राइव दे सकता हूँ। और ये सारी बातें वहां पर बैठा वेटो का ही एक गुलाम जो कि इंसान होता है, उसका नाम होता है एनाकिन स्काईवॉकर, और वो सारे के सारे स्पेसशिप को रिपेयर करने में काफी इंटेलिजेंट होता है। तो एनाकिन स्काईवॉकर आकर क्वाइगोन जिन को कहता है कि यहाँ पर थोड़े टाइम के अंदर एक रेस होने वाली है और मेरे पास में एक छोटा सा स्पेसशिप है, अगर वो रेस में जीत गया तो उसकी जीत की रकम जो मिलेगी उससे आप अपने स्पेसशिप की हाइपर ड्राइव खरीद सकते हैं। इस बात से अब वो एग्री कर जाता है और साथ ही वेटो को एक डील देता है कि अगर इस बच्चे ने ये जंग जीत ली यानी कि ये रेस जीत ली तो मैं इसे गुलामी से छुड़वाकर अपने साथ में ले जाऊंगा। और फाइनली वो दिन आता है जब एनाकिन स्काईवॉकर अपने पॉड रेसर को स्टार्ट कर लेता है और वहां पर काफी सारे लोगों के बीच में एक अच्छी खासी रेस स्टार्ट हो जाती है। उस रेस के अंदर अभी तक का सबसे तेज रेसर जिसका नाम होता है सेबुल्वा, वो कई बार जीत चुका होता है और इस बार भी जीतने के लिए वो अपने पैतरे आजमाना नहीं छोड़ता है। वो कई बार वहां पर एनाकिन स्काईवॉकर को हराने की कोशिश करता है। वहां पर तीन राउंड्स होते हैं उस पूरी रेस को जीतने के लिए, लेकिन कई बार टक्कर खाने के बावजूद भी एनाकिन अपनी एबिलिटीज के साथ में उस पूरी रेस को जीतने की दमदार कोशिश करता है। और एक मोमेंट ऐसा आता है जब वो खुद ही सेबुल्वा को टक्कर दे देता है और अपने पॉड रेसर के साथ में उस सबसे शानदार रेस को जीत जाता है।
जीत की राशि के बदले अब वहां पर क्वाइगोन जिन को अपने स्पेसशिप के वही हाइपर ड्राइव मिल जाती है और साथ ही डील हार जाने की वजह से अब वेटो को अपने गुलाम यानी कि एनाकिन स्काईवॉकर को क्वाइगोन जिन को देना पड़ता है। वहां पर हमें एनाकिन की मॉम भी दिखाई जाती है और वो भी वेटो की गुलाम ही होती है। तो जाने से पहले वो अपनी माँ को कहता है कि मैं आपको यहाँ पर आकर वापस से इस गुलामी से आज़ाद ज़रूर करवाऊंगा। एनाकिन की मॉम जानती थी कि क्वाइगोन जिन एक जेडाई हैं और जेडाई योद्धा काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट और तेज शक्तिशाली होते हैं, तो अगर मेरा बेटा इनकी देखरेख में रहेगा तो वो भी बड़ा होकर एक अच्छा इंसान बनेगा, इसलिए वो अपने बेटे को उनके हवाले कर देती है। अब यहाँ पर जेडाइज के पास में दिव्य शक्ति यानी कि फोर्स फील्ड होती है, तो उन्हें इस बात का पता चल जाता है कि एनाकिन स्काईवॉकर के शरीर के अंदर ज़रूर कुछ ना कुछ तो खास बात है, इस वजह से उसका दिमाग इतना तेज़ है। और जब वो उसकी खून की जाँच पड़ताल करता है तो उससे पता चलता है कि इसके खून में मिडिक्लोरिन की मात्रा बीस हज़ार से भी ज़्यादा है। जिस तरीके से हमारे शरीर के अंदर कोशिकाएं होती है जिन्हें कि टिश्यूज कहा जाता है, उसी तरीके से अंतरिक्ष के लोगों में ये मिडिक्लोरिन पाया जाता है और जिसके शरीर में इसकी मात्रा हजारों में होती है, यानी कि उसकी दिव्य शक्ति को अट्रैक्ट करने की और यूज करने की पावर्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। यहाँ पर हमें जेडाइज के एक पुराने योद्धा भी दिखाए जाते हैं जिनका नाम होता है मास्टर योडा। यही सबसे पुराने और सबसे ताकतवर शिक्षक होते हैं। तो वहां पर क्वाइगोन जिन आकर मास्टर योडा से कहता है कि मैं एक शिष्य को तालीम देना चाहता हूं, यानी कि मैं एक स्टूडेंट को प्रिपेयर करना चाहता हूं जेडाई बनने के लिए। तो वहां पर मास्टर योडा और साथ ही उनके बाकी सभी साथी कहते हैं कि एक जेडाई को सिर्फ एक ही बच्चे को ट्रेनिंग देने का मौका मिल सकता है, तो तुम्हारे पास में तो ऑलरेडी एक स्टूडेंट है जिसका नाम है ओबी-वन केनोबी, तो फिर तुम दूसरे स्टूडेंट की तरफ क्यों जा रहे हो? तो वहां पर क्वाइगोन जिन कहता है कि ओबी-वन ने मुझसे हर चीज सीख ली है और मैं अब समझता हूं कि उसकी ट्रेनिंग कंप्लीट हुई, तो अब मैं अपना शिष्य यानी कि न्यू स्टूडेंट एनाकिन स्काईवॉकर को बनाना चाहता हूं। और काफी जोर आजमाइश करने के बाद में अब वो पूरी सभा इस बात पर एग्री कर जाती है कि ठीक है, आप इस स्टूडेंट को अपने अंडर रखकर कंप्लीट ट्रेनिंग दे सकते हैं। ये सभी भी कोरोसेंट ग्रह पर होते हैं और यहाँ पर इनकी रानी एमिडाला अब ट्रेड फेडरेशन के सभी लोगों के सामने अपने ग्रह की सुरक्षा के लिए डिमांड करती है, मगर वो सभी कहते हैं कि आखिर हम आपकी रक्षा क्यों करें, अगर सुप्रीम चांसलर हमें ये सब कहेंगे तो हम आपकी मदद करने के लिए तैयार हो सकते हैं। लेकिन पुराना वाला जो सुप्रीम चांसलर था वेलोरम, वो उनकी बात मानने से इनकार कर देता है क्योंकि वो तो खुद ही डार्थ सीडियस के साथ में मिला हुआ था। इसीलिए वहां पर रानी एमिडाला कहती है कि एक नए चांसलर को नियुक्त किया जाए। लेकिन ये सारी प्रोसेस काफी ज्यादा लंबी होने वाली थी और वहीं पर अब नबू ग्रह पर रानी एमिडाला की प्रजा, जिन पर ड्रॉइड्स काफी ज्यादा हमला कर रहे थे, इस वजह से वो सोचती है कि मेरा अभी मेरे ग्रह पर जाना ज्यादा जरूरी है, जब तक यहाँ पर वोटिंग चलेगी तब तक न जाने मेरे कितने सारे लोग मारे जाएंगे। इसीलिए वो कॉरोसेंट पर वोटिंग की प्रोसेस स्टार्ट करके वापस से अपने ग्रह नबू पर आ जाती है। लेकिन नबू ग्रह पर आने के बाद में उसे पता चलता है कि ड्रॉइड आर्मी तो काफी ज्यादा बड़ी है, इसलिए उससे लड़ने के लिए उसे पूरी टीम की ज़रूरत पड़ेगी। तब वहाँ पर जार जार बिंक्स कहता है कि हमारी टीम में जो गनगन है वो बिल्कुल लड़ाकू हैं, अगर आप चाहें तो मैं आपकी मदद के लिए उन सभी को बुला सकता हूँ। और अब जार जार बिंक्स अपने राजा के पास पहुंचता है और कहता है कि रानी अमीडाला को आपकी मदद की ज़रूरत है। जब वहां पर उनका बॉस उनकी मदद करने के लिए मना कर देता है तब वहां पर पैडमे सामने आती है और कहती है कि मैं ही असली रानी एमिडाला हूँ। मैंने अभी तक अपनी जानकारी को छिपाए रखी क्योंकि मैं जानती थी कि ड्रॉइड आर्मी कभी भी मुझे पकड़कर जान से मार सकते थे, इसलिए मैंने अपनी ही एक हमशक्ल को रानी एमिडाला के रूप में बनाकर अपनी सुरक्षा के लिए पैडमे बनने का जोखिम उठाया। और जब ये सारी बातें उनके राजा को पता चलती है कि हाँ इन्हें मदद की सचमुच ज़रूरत है, तो वो सब भी अब लड़ाई के लिए तैयार हो जाते हैं। और अब वो दिन आता है जहाँ पर पूरी ड्रॉइड आर्मी अब नबू ग्रह पर पहुंचकर रानी एमिडाला के ऊपर हमला बोल देती है, लेकिन तभी उनके बचाव के लिए पूरी गनगन सेना भी सामने आ जाती है और अब उन सब के बीच में एक धड़ाधड़ बड़ी फाइट होना शुरू हो जाती है। एक तरफ तो ज़मीन पर यह फाइट चल रही थी, वहीं पर दूसरी तरफ अब एनाकिन भी अपने एक स्पेसशिप के साथ में दूसरे ड्रॉइड आर्मी के बड़े से स्पेसशिप के ऊपर हमला करना शुरू कर देता है और फाइनली एक बड़े बैटल के बाद में उनके पूरे बड़े से शिप को डिस्ट्रॉय कर देता है। लेकिन इसी बीच डार्थ सीडियस का एक शिष्य वहां पर पहुंच जाता है जिसका नाम होता है डार्थ मॉल, और वो आकर अब ओबी-वैन केनोबी और साथ ही क्वाई-गोन जिन के साथ में एक तगड़ी फाइट करना शुरू कर देता है। इन सभी के पास में इनकी प्लाज्मा तलवार यानी कि लाइट सेबर होती है और वहां पर हमें इन तीनों के बीच में एक तगड़ी फाइट दिखाई जाती है। वो अकेला डार्थ मॉल इन दोनों के ऊपर काफी भारी पड़ रहा था और एक मोमेंट ऐसा आता है जब मौका पाकर डार्थ मॉल वहां पर क्वाई-गोन जिन को अपनी प्लाज्मा स्वॉर्ड से मार देता है। इस बात से ओबी-वैन को काफी ज्यादा गुस्सा आता है और वो अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल करके डार्थ मॉल को वहीं पर जान से मार देता है। इस अमेजिंग फाइट के खत्म हो जाने के बाद में अब वहां पर क्वाई-गोन जिन ओबी-वैन को कहता है कि मैं जानता हूं कि अब मेरे पास में काफ़ी कम समय बचा है, लेकिन मैंने ज़बान दी थी एनाकिन स्काईवॉकर को कि मैं तुम्हें ट्रेनिंग दूंगा, लेकिन अब मैं चाहता हूं कि मेरी ये कमी तुम पूरी करो। तुम दोगे एनाकिन स्काईवॉकर को ट्रेनिंग एक अच्छे जेडाई योद्धा बनने की। ये बात सुनकर अब ओबी-वैन भी उनकी बात से एग्री करता है। वहीं पर इस मूवी के एंड में हमें दिखाया जाता है कि सारी लड़ाई खत्म हो जाने के बाद में कोरोसेंट ग्रह से अब वहाँ के पैल्पटीन भी यहाँ पर पहुँचते हैं और कहते हैं कि अब उन्हें सुप्रीम चांसलर चुन लिया गया है। वहीं दूसरी ओर अब जब लड़ाई खत्म हो चुकी थी तो मास्टर योडा ने अब जेडाई योद्धा यानी कि ओबी-वैन केनोबी को ये परमिशन दे दी थी कि वो एनाकिन स्काईवॉकर को असली जेडाई योद्धा बनने की ट्रेनिंग दे सकता है। और एक हैप्पी एंडिंग के साथ में ये मूवी यहीं पर खत्म होती है। सो गाइज, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे लाइक और comment करके ज़रूर बताइएगा। इसके बाद में मैं इसका एपिसोड 2 यानी कि Star Wars the Attack of the Clones आपके सामने जल्दी ही पेश करूंगा। Again guys, thank you very much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।